हमारे सारे प्रेश्रोताओं को प्रमिश्पर की प्रिभक्त गरनुको प्रभीश मसीः के नाम में प्यार वारा ज्याए Freeman के कहते हुए हम सब की मनफसन द्यान के अंदर ही अजय की दैनिकाराग में और इस नए दिन में आप सब करते हैं हमानी अद्यान आयूप का ग्रंग्यारव ध्याय में चल रही है और इसका पहला वह चिंसे बढ़ते हुए हमारी ध्यान को आगे बढ़ाएंगे तर नामाती सोपर ने कहा बहुत सी बाते जो कहीं गई हैं क्या उनका उतर देना ना चाहिए क्या बखवादी मनश्या धर्मी टहराएं जाएं क्या तेरे बड़ी बोल के कारण लोग चुप रहे और जब तो टटा करता है तो क्या कोई तुझे लजित ना करे तो तो यह कहता है कि मेरे सिद्धाद यह है मैं इश्वर की दिर्ष्टी में पवित्र हूं परन्तों भला हो कि इश्वर स्वयम बाते करें और तेरे ब्रदम्बों को लें और तजबार बुद्धी की गुपत बाते प्रकट करें कि उनका मर्मा तेरी बुद्धी से बढ़कर है इसलिए ज कर सकता है वह अदलोग से गहरा है तो कहां समझ सकता है उसकी मा प्रद्वी से भी लंबी है और समुद्ध से चोड़ी है जब इश्वर बीच से गुजर कर बंद कर दे और अदारत में बलाए तो कौन उसको रोक सकता है क्योंकि वपाकण्डी मनिश्यों का बेज जानता है और अनत काम को बिना सोच विचार किये भी जान लेता है पर तो मनिश्यों चूचा और निर्बुद्धी होता है क्योंकि मनिश्यों जन्म ही से जंगली के दे के बच्चे के समान होता है यदि तो अपना मनिश्यों करे और इश्वर की और अपनी हाथ पहलाए और जो कोई अनरत का काम तुस्से होता है और अपने डेरों में कोई कुटिलता ना रहने दे तब तो तो निश्यों अपना मून इश्कलक दिखा सकेगा और दुस्तिर होकर कभी न डरेगा तब तो अपना दुख बोल जाएगा तो उससे पानी के समा स्मरन करेगा जो बह गया हो और त देखते का तो निर्वे विश्राओं कर सकेगा और जब तो लेटेगा तो कोई तुझे ढराएगा नहीं और बहुत देरे तुझे प्रसंग करने का यत्म करेंगे पर दो दुस्त लोग की आँके रह जाएंगी और उन्हें कोई समर्स्तान नहीं मिलेगा और उनकी आश्रा यही होगे कि यह प्रान निकला जाए अयूब का ग्रम 11 वद्याई का पहला वचन से लेकर आगरे वचन तक हमने पढ़कर सुना है अयूब ने जितने भी बाते कहीं हैं उन सारे बातों को उसका मित्र अभी जवाब देने के लिए उट खड़ा हो जाता है तैन मित्रों में से नामाती सौफर की बातों को हमने अभी तप पढ़कर सुना है आयूब जब अपने आपको धर्मी टहराने के अबी भी वी कोशिश कर रहा है तो सौफर को घुसा आजाता है और अपने क्रोध में खो कहनने लगता है जब इतनी सारी बाते कहीं कहीं हैं तो क्या उसका उत्तर देना उचित नहीं होगा क्या बकवादी मौनश्र कभी धर्मी टहराए जा सकता है इसलिए मैं बोलने के लिए खड़ा होता हो और ये मेरे समय है बोलने का और आयूप से वो समाल करने लगता है क्या तेरे बड़े बोल के कारण लोग छुप रहेंगे और जिब तो टटा करता है तो क्या कोई तुझे लजीत ना करे आयब के बातों को सुनने के बाद सुपर को टटा करता हो सुनाए पड़ता है किसकी टटा करता हूँ आपने आपको धर्मी टहरा कर अपने मितरों को जुटा डैरा कर परमिश्वर अकारन से ही उसके पर ग्रोध को बढ़ गाए है परमिश्वर अकारन से ही उसके पर मुकदमा को चला रहे है परमिश्वर अकारण से ही उसे जीवित रखा है परंतो किसी प्रकार की आश्रक उसमें नहीं छोड़ा है ऐसी बात ही जब करने लगा था सोपर पुकुरोदा चुका है और इसलिए वो कहने लगता है कि बगवादी मौरिश कभी धर में ठहराय जा सकता है और जब इतने सारी बाते कहते रहता है तो क्या सबी लोग चुक बैटेंगे तो तो कहता है कि मेरे सिद्धान तश्युद है और मैं इश्वर की दुष्टी में पवित्र हो पर तो भला हो कि इश्वर स्वाइम बाते करे और तेरे बेरे दो मुग खोले और तश्वर बुद्धी की गुर्द बाते प्रकट करे और उनका मर्म तेरी बुद्धी से बढ़कर है इसलिए जान ले कि इश्वर तेरे अधर में से बहुत कुछ भूल जाता है क्या तो इश्वर का गुड़ बाते पास सकता है और क्या तो सरवश एक्तिमान का मर्म पूरी रीती से जान सकता है वो ताका से भी उंचा है तो क्या कर सकता है वो अदलोग से भी गहरा है तो क्या समझ सकता है इतने सारे सवाल पूचने के बाद बिल्दग की दरह ही सोपर भी कहने लगता है यहीं तो अपनी आपको धर्मी तहराना बंद करके तो अपनी दोश को अपनी अपराइत को परमिश्वर के सामने रखेगा जो कुछ दिनों किया है उसका कुबूल करेगा उसे स्विकार करेगा और जो कुछ भी तू अपने आप में और भी धर में डेराने के लिए कुछ और कारणों को ढूंडता है उस प्रयास को तू छोड़कर परमिश्वर के सामने जाकर अपने आपका समद्पन करेगा और परमिश्वर जो मनुश्वर का से नहीं है परंतों वो तो इश्वर का भी इश्वर है वो तो परमिश्वर है तो उसकी मन के आधार पर जो जांसता है तो उसे कौन सवाल खड़ा कर सकता है वो जब कछेरी में बिलाता है तो उसे कौन रोग सकता है और कौन कह सकता है कि मैं नहीं आ सकता हूँ और कौन कह सकता है मैं सवाल का जवाब नहीं दे सकता हो और कौन कह सकता है कि परमेश्वर तुने ऐसा क्यों किया है इसलिए मनशी तु मनशी है परमेश्वर की तुल्य नहीं हो सकता है और परमेश्वर परमेश्वर होता है वो मनशी की तुल्य नहीं होता है अपने आपको परक अपने आपको जाँच और जो कुछ भी तो निया किया है उसे स्पीकार कर ले एक आश्यो करक और परमेशर की पास जाकर उसे मांग ले परमेशर तुझे फिर से पर तेरे मुमा का वर्दान तुझे दे देगा और तुझे फिर से पुरानी रिधी के नाई इससे भी बढ़कर बहुतायत की बर्कते बहुतायत की आश्यतुश पर उंडे लेगा अपने आपको जाच ले पर अखले इस प्रकार की सलाव को सोपर देता है आईब के इन बातों को सभी कार करता है पर ने को बात का हत परमेश्वर की महिमा करता हुआ परमेश्वर ने दिया है और परमेश्वर ने ही ले लिया है ऐसे समर्पन की बाते करने के लिए आई सिरों को जिखाएंगे आँकों को मंद करेंगे चोटी सी प्रातना करेंगे पिताम फिर से एक बार आपकी स्तुति करता है प्रशंप सा करता हैं महिमा करता हैं गौरवादर समान के साथ प्रभू आपकी भक्तगरों को अपने आपको परमेश्वर आपकी नजरों में लेकर आता हैं हम सबों के वह परमेश्वर अपने उंडेले वे सारी आशवादों के लिए बरकुतों के लिए उपकारों के लिए शुक्रिदा करता है। अगर ऐसे में द बरोके राजमान सब को शामल करने के लिए परादना करते हैं पिताफ ने मारी सारी परादनों को सुनकर हमेद्योतर के लिए धरीबात करते हुए हमारे उद्दार करता हमारी पुरबिश्य मुस्यीकि नाफ से इस परादना को मांगते है सुन और कबल कर पिताब आमेन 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 परमिश्वर की धनिताओं को प्राप्त करने परमिश्वर के आशवादों को भी प्राप्त करता हुआ हम सब शांत मन को भी प्राप्त करता हुआ एक निश्चिंद और निडर जीवन भी हमसर प्राफ्ट करने हैं तो परमिश्वर के अभी शीग हमेशे हमारे पुरून लिने के लिए हम निरंदर दुआ करते रहेंगे निरंदर परमिश्वर से मांगते रहेंगे और परमिश्वर भी अपनी करना के अधर पर अपनी दया के अनुसार हम सुबं को हमारे मुवां को बर्दा प्रदान करते रहे हैं हमारे से दोबर कामना के साथ आस की ध्यांज की पर समावत करते हैं आप सुनते रहिए, सुनाते रहिए, आधिया अपने जीवन की दैनी खुराग, कल फिर बलेंगे, अपना ख्याल रखिए, अपना का ख्याल रखिए, दूसरे का भी ख्याल रखिए, गाड ब्लेस यो. झाल रखिए, गाड ब्लेस यो. झाल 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 झाल